तो दोस्तो देश का पहला हाई स्पीड एक्सप्रेस वे फाइनल यहाँ पर बनकर तयार हो चुका है बस अब कुछ ही दिनों में इसका उदगाटन भी कर दिया जाएगा हालिवे यहाँ पर महराष्ट्र की चीफ मिनिस्टर और डेपिटी चीफ मिनिस्टर ने तो इसका इंस्पेक्शन भी किया आप देख सकते हूं इस वीडियो में जहाँ पर यह Mercedes कार में बैटे है और यहाँ पर खुद डेपिटी चीफ मिनिस्टर देविंद्र फटनेविस जी ने ये कार को ड्राइव किया है थ्रू दिस एक्सप्रेस वे 701 किलोमीटर लंबा ये पूरा एक्सप्रेस वे है और इसका एक काफी important section Mumbai to Shady ये अब जल ही खुलने वाला है इसकी कुल लंबाई है 520 किलोमीटर की अब इस एक्सप्रेस वे की मदद से पहले जो travel time था 18 hours का वो अब आदे से भी घटके कम हो गया है to just 7 to 8 hours और अपने आप में ये काफी बड़ी बात है मैं आपको बताओ तो इस एक्सप्रेस वे के लिए 55,000 क्रूर रुपीस से भी ज्यादा पैसे खर्शिये गए है वही अब मैं इसके top features आपको बताता हूँ तो सबसे पहले तो सीधे सीधे JNPT से इसे connect कर दिया गया है फिर 150 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ्तार से गाडिया यहाँ पर दोड़ सकती है और भारत में पहली बार ऐसा हो रहा है कि ऐसा एक्सप्रेस पे बनाया गया है इतनी हाई स्पीड को सपोर्ट कर सकता है लेकिन यहाँ पर 120 के MPH रखा जाएगा top speed safety के लिहास से फिर international standard जितने भी map dant थे सब इसमें डाले गया है with 120 meter wide, 8 lanes डाले गया है, 4 on each side और मालीजे अगर future में traffic यहाँ पर बढ़ भी जाए तो फिर हम आसानी से extra lane इसमें add भी कर सकते है इसके अलावा safety भी भर भर के features डाले गया है कि मालीजे अगर कोई आपात का लिन स्थितिया आ जाती है fighter plane भी यहाँ पर land कर सकते है currently safety को ध्यान ठकते हुए यहाँ पर 15 ambulance, 15 rapid response vehicle और 13 patrol vehicles deploy कर दिये गये हैं जो की emergency help के लिए हमेशा उपलब्द रहेंगे so कुछ ही दिनों का इंतजार है 11 December को यह Prime Minister नरिंदर मोदीजी द्वारा उद्घाटन inaugurate भी कर दिया जाएगा इस Expressway के बारे में वैसे आपकी क्या रहा है definitely comments में बताईएगा